तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आज हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं A M D के बारे में। A M D की तरफ से ऑफिशियली नेक्स्ट जेन सीपीयूज़ के बारे में यहाँ पर जो बातचीत होने वाली है, आपके नए सीपीयू यहाँ पर जो लॉन्च होने वाले हैं, डेट्स आ चुकी हैं, स्पेक्स आ चुकी हैं, तो उनके बारे में बात करेंगे। और एनवीडिया की तरफ से ऑफिशियली प्राइस डाउन यहाँ पर जो किया गया था उसका इम्पैक्ट आया नहीं, उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो बिना टाइम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कैसे बात कर लेते हैं मदरबोर्ड्स के बारे में। एक्स एक्स सेवेंटी मदरबोर्ड जितने भी आपके आने थे वो यहाँ पर जो है स्पॉट हो चुके हैं, उनकी प्राइसिंग आ चुकी है। तो प्राइसिंग तो भाई कुछ अभी के लिए यहाँ पर आप गड़बड़ी कह सकते हो, लेकिन वो ऑफिशियल प्राइसिंग नहीं है। आपको यहाँ पर ए एम फाइव सॉकेट देखने को मिलने वाला है, D D R five RAM का सपोर्ट देखने को मिलेगा। यही दो आपके बड़े मेजर चेंज यहाँ पर आपके होने वाले हैं ए एम डी की लाइनअप में। अब बात करते हैं गाइस ए एम डी के सी पी यूज़ के बारे में, कौन कौन से यहाँ पर जो सी पी यूज़ यहाँ पर आने वाले हैं। तो अभी के लिए हमारे पास चार ही सी पी यूज़ आने वाले हैं, जैसे कि आपका राइजन नाइन आएगा, Ryzen seven, Ryzen five, Ryzen nine के दो वेरिएंट्स आते हैं, जैसे आप सबको पता ही है, फिफ्टी जैसे कि आपका फिफ्टी नाइन फिफ्टी एक्स था और यहाँ पर जो है सेवेंटी नाइन फिफ्टी एक्स यहाँ पर आने वाला है। बूस्ट क्लॉक एंड आपकी टी डी पी, ये दो चीज़ें यहाँ पर जो मेनली मैटर करने वाली हैं। Sixteen core thirty two thread वाला यहाँ पर आपका सबसे बड़ा सीपीयू रहने वाला है, पहले जैसे ही यहाँ पर आपकी सारी लाइन है बाकी तो। लेकिन जो मेजर चेंज है, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ पहले की वीडियोस में भी, फोर पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ आपकी जो बेस रहेगी, फाइव पॉइंट सेवन गीगाहर्ट्ज़ यहाँ पर आपकी जो मैक्स बूस्ट यहाँ पर जा सकती है सेवेंटी नाइन फिफ्टी एक्स में। इसी के साथ सबसे लो एंड आपका सीपीयू रहने वाला है Ryzen five seventy six hundred X. यहाँ पर आपको छः कोर बारह thread, four point seven and five point three की बूस्ट देखने को मिलने वाली है। एक सौ पाँच वाट की टी डी पी रहेगी, जो कि पहले सिक्सटी फाइव वाट की हुआ करती थी। इसी के साथ साथ आपकी जो एल थ्री कैश होने वाली है वहाँ पर भी इंक्रीमेंट हुआ है। एक्चुअली यहाँ पर जो है आपकी कैश मेमोरी में एल टू में यहाँ पर इंक्रीमेंट करी गई है। तो यहाँ पर आपको जो है पहले सेवेंटी टू एम बी की कैश देखने को मिलती थी, अभी एटी एम बी की देखने को मिलने वाली है। और ऐसे राइजन फाइव में पहले थर्टी फाइव एम बी की आपकी जो कैश मेमोरी थी और अभी के लिए थर्टी एट एम बी की हो चुकी है। प्राइसिंग के ऊपर यहाँ पर जो इम्पैक्ट अच्छा खासा यहाँ पर जो आते हुए आपको दिख सकता है, क्योंकि ताइवान की तरफ से यहाँ पर जो अपने नए चिप्स बनाने लगभग बंद हो चुके हैं, क्योंकि भाई वॉर वगैरह का सीन थोड़ा सा बना था, बंद वगैरह कंफर्म नहीं है, लेकिन भाई कुछ न्यूज़ यहाँ पर कुछ ऐसी आ रही थी। तो प्राइसिंग के लिए हंड्रेड डॉलर का यहाँ पर जो जंप देखने को मिलेगा आपके सबसे बड़े सीपीयू में। सबसे लो एंड सीपीयू में आपको थर्टी यू एस डी यहाँ पर जो इंक्रीज देखने को मिलने वाला है। तो लॉन्च डेट्स ए एम डी की तरफ से ऑफिशियली कंफर्म कर दी गई है। एक यहाँ पर जो है होस्ट करने वाले हैं लाइव स्ट्रीम, जो कि आपकी नेक्स्ट जेन प्रोसेसर को यहाँ पर जो है ये बताने वाले हैं कि कौन कौन से सीपीयू वगैरह आने वाले हैं। Seven P M E T on Monday twenty nine अगस्त के ऊपर यहाँ पर इनके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर यहाँ पर जो है आपको एक लाइव स्ट्रीम देखने को मिलने वाली है। अब बात करते हैं गाइस gpu prices के बारे में। तो यहाँ पर एनवीडिया की तरफ से ऑफिशियली यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि लास्ट वीडियो में कि बोर्ड पार्टनर्स के साथ वो बातचीत यहाँ पर कर रहे हैं कि प्राइसिंग को यहाँ पर जो नीचे किया जाए तो उसका कितना इंपैक्ट आया है। तो यहाँ पर दो चाइनीज यहाँ पर आउटलेट्स हैं जो कि आपकी न्यूज़ वगैरह यहाँ पर बताते हैं। उन्होंने यहाँ पर बताया कि उनके पास जो सोर्सेस है, जो बंदे यहाँ पर सप्लाई चेन में यहाँ पर जो घुसे हुए हैं, तो उन्होंने बताया है इस मंथ के एंड तक आपको प्राइसिंग और भी नीचे देखने को मिलेगी। कितनी नीचे जा सकती है, तो उन्होंने यहाँ पर आइडिया दिया कि ए एम डी ने जितनी प्राइस ड्रॉप करी है उसके भी यहाँ पर नीचे आपके जो gpu price यहाँ पर जो जाने वाले हैं। तो इंडिया में थोड़ा सा भाई टाइम लगने वाला है, चाइना से इंडिया, इंडिया से चाइना, थोड़ा सा भाई टाइम का डिफरेंस रहेगा। लेकिन आपको नेक्स्ट मंथ में जो प्राइसिंग देखने को मिलेगी वो और भी लो रहेगी, क्योंकि नए जीपीयूज भी यहाँ पर जो आने हैं उनके ऊपर प्राइसिंग हाई जा सकती है, इनकी प्राइसिंग लो रहेगी क्योंकि भाई एनवीडिया के पास बहुत अच्छा खासा स्टॉक पड़ा हुआ है, इसीलिए यहाँ पर जो आपकी फोर्टी एटी सीरीज वगैरह वो यहाँ पर डिले हो रही है। एएमडी ने अपना जो है अनाउंसमेंट वगैरह करनी स्टार्ट कर दी है, मे बी यहाँ पर एनवीडिया भी करे। तो ये थी गाइस हमारी न्यूज़ की वीडियो, कैसी लगी वीडियो, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं गाइस एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।